Samyukt Kisan Morcha ने पर्यावरण एक्टिविस्ट disha ravi की बिना शर्त रिहाई की मांग की है। किसान मोर्चा ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि उन्होंने किसानों की मुश्किलें समझी हैं और आंदोलन का समर्थन किया है। किसानों ने कहा है कि सरकार disha ravi को तत्काल रिहा करे। किसान मजदूर संघर्ष कमेटी के नेता सतनाम सिंह पन्नू ने कहा कि disha ravi ने अपने लोकतांत्रिक अधिकार का उपयोग करते हुए greta thunberg के ट्वीट को शेयर किया था, लेकिन डरी हुई मोदी सरकार ग्रेटा की गिरफ्तारी कर लोकतंत्र की हत्या कर रही है। किसान नेताओं ने कहा है कि 18 फरवरी का रेल रोको आंदोलन सरकार को तीन कृषि कानूनों को वापस लेने पर मजबूर करेगी। किसान मोर्चा ने पुलिस की गिरफ्त में फंसे किसानों की भी रिहाई की मांग की। पुलिस के मुताबिक दिशा ने मुंबई की वकील निकिता जैकब और पुणे के एक इंजीनियर के साथ मिलकर टूलकिट को तैयार किया था। कहा जा रहा है कि इसी टूलकिट को स्वीडन की पर्यावरण एक्टिविस्ट greta thunberg ने भी साझा की थी। टूलकिट को लेकर मोदी सरकार का कहना है कि ये देश के खिलाफ एक साजिश है, जबकि विपक्ष का कहना है कि असल मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए सरकार इस तरह की हरकतों का सहारा ले रही है। disha ravi ने कोर्ट को बताया है कि उन्होंने इस टूलकिट को तैयार नहीं किया और वो सिर्फ किसानों के लिए समर्थन चाहती हैं। रिपोर्ट के मुताबिक दिशा ने कोर्ट के सामने बताया कि उन्होंने 3 फरवरी को इस टूलकिट की दो लाइनें एडिट की थीं। पुलिस का दावा है कि इस टूलकिट के पीछे पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन की साजिश है। पुलिस का आरोप है कि इस संगठन ने वकील निकिता जैकब से भी संपर्क किया था और कथित रूप से उन्हें 26 जनवरी को ट्वीट करने के लिए कहा था। पुलिस का कहना है कि ये संगठन एक खालिस्तानी अलगाववादी संगठन है। अब दिल्ली पुलिस ने वकील निकिता जैकब की गिरफ्तारी के लिए भी वारंट जारी कर दिया है। निकिता का कहना है कि पिछले गुरुवार दिल्ली पुलिस की एक टीम वारंट लेकर उनके घर पहुंच गई और जांच पड़ताल की और उनके गैजेट्स, मोबाइल फोन, लैपटॉप और डॉक्यूमेंट्स अपने साथ ले गई। पुलिस का दावा है कि कथित रूप से कनाडा की रहने वाली पुनीत नाम की एक महिला ने निकिता और पोएटिक फाउंडेशन के बीच मीटिंग कराया था। पुलिस का कहना है कि 11 जनवरी को जूम के माध्यम से सभी ने बैठक की। निकिता अपनी गिरफ्तारी वारंट को लेकर बॉम्बे हाईकोर्ट पहुंची हैं और गिरफ्तारी से राहत की मांग की है। Bureau report, gonews.